नमस्कार, प्राइम टीवी में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। शुरुआत करते हैं प्राइम उत्तर प्रदेश की। यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ तीन दिन के लिए उत्तराखंड के दौरे पर हैं और अपने तीन दिन के दौरे के दौरान सीएम योगी पौड़ी के यमकेश्वर पहुंचे। यहां सीएम योगी ने महंत अवैधनाथ की प्रतिमा का अनावरण किया। बता दें तीन, चार और पांच मई को सीएम उत्तराखंड के दौरे पर ही रहेंगे। इसके अलावा पांच मई को सीएम योगी आदित्यनाथ हरिद्वार जाएंगे। हरिद्वार में यूपी सरकार के होटल का उद्घाटन करेंगे। खबर आगरा से है, जहां गुरु परमहंस आचार्य को आगरा प्रशासन ने ताजमहल के दर्शन करने से रोक दिया, जिसके बाद आचार्य ने ऐलान किया कि जब तक वो ताज का दीदार नहीं करेंगे तब तक वो अनशन पर बैठेंगे। आपको बता दें कि प्रशासन ने पुलिस सुरक्षा के साथ आचार्य को आगरा के कीठम झील गेस्ट हाउस ले गए हैं।
आज आगरा के तेजो महालय, जो अति प्राचीन शंकर भगवान का शिवालय शिव मंदिर है, तो वहाँ मैं एस आई चीफ के निमंत्रण देने पर मैं आया था, लेकिन मुझे प्रशासन ने बीच में रोक दिया और तीन चार घंटे तक इधर से उधर घुमाता रहा। इसके बाद आगरा के कीठम झील गेस्ट हाउस में मुझे पहुंचा दिया गया है। मुझे वहां अनुमति इसलिए नहीं दी गई क्योंकि मैं भगवा पहना हूँ। वहाँ इन लोगों का कहना था कि सिर्फ टोपी लगाने वाले ही जा सकते हैं, बाकी लोगों को वहाँ अनुमति नहीं दी जाएगी। तो मैं यहाँ कीठम झील पर हूँ और मैंने अन्न जल का परित्याग कर दिया है। या तो मुझे अनुमति देंगे, नहीं तो फिर हमारा आमरण अनशन जारी है। जय श्री राम।
रामनगरी अयोध्या में गंगा जमुनी सभ्यता की एक बड़ी मिसाल देखने को मिली है। राम जन्मभूमि के मुख्य पुजारी आचार्य सत्येंद्र दास इकबाल अंसारी के घर पहुंचे और उन्होंने ईद और अक्षय तृतीया की बधाई दी। तस्वीर में आप देख सकते हैं गंगा जमुनी तहजीब की मिसाल पेश करते हुए दो लोग नजर आ रहे हैं। आपको बता दें कि ये राम जन्मभूमि के मुख्य पुजारी आचार्य सत्येंद्र दास हैं और दूसरे इकबाल अंसारी है, जो कि आचार्य सत्येंद्र दास इकबाल अंसारी के घर ईद के मौके पर पहुंचे हैं।
ईद किस रूप से मनाया जाता है और अक्षय तृतीया कैसे मनाई जाती है, किस भाईचारे के रूप में गंगा जमुनी संस्कृति अयोध्या का संदेश पूरे देश में जाना चाहिए। इसलिए हम लोग इनके इनके ईद में ईद मुबारक करने के लिए आए हैं।
ये अयोध्या नगरी है और यहाँ एक सीख लेने की लोगों की ज़रूरत भी है। ये अयोध्या धर्म की नगरी है, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई। एक तरफ यहाँ सरजू नदी है तो हनुमान जी का मंदिर है, बिजली सहित की मज़ार है, मस्जिद है। तो ये अयोध्या साधु संतों से है, साधु संतों की नगरी है, फ़कीरों की नगरी है, बुजुर्गों की नगरी है। तो यहाँ हमेशा हम लोग जो है साधु संतों के बीच में रहते हैं, गृहस्थों के बीच में रहते हैं। हमारे यहाँ की एक तहजीब है अयोध्या की।
यहाँ हिंदू मुसलमानों में कभी कोई विवाद नहीं रहा, ना विवाद।
गाजियाबाद में हिजाब को लेकर प्रदर्शन का मामला सामने आया है, जहां मोदी नगर गिन्नी देवी डिग्री कॉलेज में जब छात्राएं हिजाब पहनकर प्रिंसिपल ऑफिस पहुंची तो प्रिंसिपल ने उनसे बात करने से मना कर दिया। उन्हें कॉलेज के बाहर कर दिया गया, जिसके बाद कुछ छात्राओं ने प्रिंसिपल के खिलाफ सड़क पर नारेबाजी की। वहीं प्रिंसिपल का कहना है कि ये बच्चे यूनिफॉर्म में नहीं थे, इसलिए इनको बाहर निकालने के लिए कहा गया था।
फोन आया था बेटे का, उनका हम कॉलेज में गए थे, उन्होंने कहा ये मुझे विदाउट ड्रेस है, मुझे बाहर कर दिया। फिर और जो ड्रेस वाले बच्चे गए उन्होंने कहा ये इसके ये हिजाब वाले ना बाहर करो। तो ये बात हुई थी बस। <coughs> फिर बाकी काफ़ी टाइम बाद फिर फोन आया, मैंने क्या हुआ अभी, उनको बस हमने रोड पर जाम लगाया, फिर पुलिस प्रशासन आया, वो लेकर के अंदर गए, फिर पुलिस प्रशासन ने बात की है और चार दिन बाद जो भी कुछ होगा चार दिन बाद बात होंगी इसकी, बस इतने बात का पता लगा बता।
आज वो सब लड़कियां थी कि टैबलेट मिल रहे हैं टैबलेट, तो फिर हम कह रहे कहाँ मिल रहे हैं, कह रहे मैम से बात करने चलते हैं, तो हमने कहा चलो चलते हैं। तो देखा तो मैम, हमने अंदर कहा कि मैम हमें मैम से बात करनी है। कहने लगी कि हम जैसे हिजाब को देख लिया एकदम, कहने लगी कि तुमने हिजाब पहन रखा, मैं तुमसे बात नहीं करूंगी। फिर हमने कहा कि एक काम करो तुम बाहर आ जाओ, हम अंदर नहीं जा रहे तो तुम बाहर आ जाओ, तुम हमारे जो भी प्रॉब्लम है हमारी सुन लो। कहने लगी नहीं हिजाब उतार के जब ही अंदर आओ।
टैबलेट वितरण हो रहा था जी। हमारे करीब उनसठ बच्चों को टैबलेट बंटने थे, पचपन बच्चे ले जा चुके हैं टैबलेट। तो उसी में छात्राएं जो है उस समय भी छात्राएं बहुत सारी यूनिफॉर्म में नहीं आई थी, तो हमारे ये कहना है कि यूनिफॉर्म में आओ, यूनिफॉर्म में ही बच्चों को करेंगे, तो उसी पर बच्चों ने।
खबर गाजीपुर से है, जहां वाराणसी रेंज आई जी के सत्यनारायण ने मंगलवार को सैदपुर कोतवाली का निरीक्षण किया। इस दौरान कोतवाली के विभिन्न व्यवस्थाओं को देखा और कोतवाली परिसर में साफ सफाई के साथ आवश्यक दिशा निर्देश भी दिए। इस मौके पर पुलिस अधीक्षक और अपर पुलिस अधीक्षक गोपीनाथ सोनी, क्षेत्राधिकारी बलराम, एस डी एम ओम प्रकाश गुप्ता के साथ अन्य पुलिस कर्मी भी मौजूद रहे।
आज जो है रमज़ान के दौरान मैं जनपद गाजीपुर का भ्रमण पर आया हूं और रमज़ान में हमारा चारों जनपदों में सकुशल संपन्न हो गया नमाज और शांतिपूर्ण तरीक़ा से संपन्न हुआ। और उसी के दौरान गाजीपुर में भ्रमण के दौरान मैं सईदपुर थाना का निरीक्षण में भी आ गया था। यहाँ थाना का पूरा भ्रमण किया और थाना में थानाध्यक्ष द्वारा काफ़ी मेहनत भी कर रहे हैं।
खबर रायबरेली के हरचंदपुर थाने की है, जहां अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के कार्यकर्ता के साथ थाने के दरोगा ने अभद्रता की है, जिसके बाद अब परिषद के लोगों ने सूर्यांश सिंह चौहान की अगुवाई में थाने का घेराव कर थानेदार से आपत्ति दर्ज कराई।
विद्यार्थी परिषद के हरचंदपुर के नगर उपाध्यक्ष हैं संदीप सिंह जी, उन्हीं को निर्दोष व्यक्ति हैं, पिंडरी सरगही का मामला है। पीड़ित पक्ष पुलिस में विभाग में है और इस विभाग उस, उसके नाते जानबूझकर उनको संदीप सिंह जी को फंसाया गया है। उसकी वीडियो साक्ष्य साक्ष्य सारे हमारे पास हैं। जानबूझकर उन्हें जेल में डाला गया है एक निर्दोष होने के नाते। हम यही मांग करने आए थे आज एस ओ साहब से। एस ओ साहब से भी बातचीत हुई है और उनसे बातचीत होने के बाद यही चीज़ें कुछ सामने भी आई हैं कि जल्द से जल्द वो उसका करेंगे।
खबर कन्नौज से है, जहां मामूली सी बात को लेकर एक समुदाय के लोगों ने लाठी डंडे चला दिए, जिसमें तीन लोग घायल हो गए हैं। वहीं सूचना पाकर मौके पर पहुंची पुलिस जांच में जुट गई है और तनाव को देखते हुए पुलिस फोर्स तैनात कर दी गई है। बता दें, ये पूरा मामला छिबरामऊ कोतवाली नगर के बिरतिया का है।
गाड़ी लेके निकल रहे थे, गाड़ी का शीशा उस पर टच हुआ तो शीशा टूट गया। मैंने कहा शीशा क्यों तोड़ दिया, तो कहता तो तोड़ दिया क्या करेगा, तोड़ दिया तो टूट गया टूट गया। हमने होश में बात कर गाड़ी से खींच लिया, गाड़ी का आगे का शीशा जो फ्रंट मिरर होता वो तोड़ दिया, साइड मिरर तोड़ दिया, गाड़ी ले गए।
कौन लोग थे, कहाँ के थे?
Akbar Khan A I M A I M का नगर अध्यक्ष, उसका छोटा भाई सलमान मोटरसाइकिल काम करता फर्रुखाबाद रोड पे।
खबर फर्रुखाबाद से है, जहां रोड पर दो वाहनों में जोरदार भिड़ंत हो गई और इस हादसे में आठ लोगों की मौत हो गई है। मौत के बाद परिजनों में कोहराम मच गया। वहीं मौके पर पहुंची पुलिस ने घायलों को जिला अस्पताल में भर्ती कराया है और आगे की कार्रवाई में जुट गई। भगवान परशुराम जी का जन्म उत्सव बड़े ही हर्षोल्लास के साथ मनाया गया। ब्राह्मण समाज के लोगों ने भगवान परशुराम जी के चित्र पर माल्यार्पण किया और दीप जलाकर हवन किया। इस दौरान कार्यक्रम में रजनीश दुबे, राजा शुक्ला और अनुराग तिवारी के साथ अन्य लोग भी मौजूद रहे।
आज अक्षय तृतीया के पावन पर्व पर, जिस पर भगवान परशुराम जी ने अवतार लिया हुआ था, आज भगवान परशुराम जी का जन्मोत्सव कार्यक्रम बहुत ही धूमधाम से और बड़े ही हर्षोल्लास के साथ छिबरामऊ में गमा देवी मंदिर परिसर में मनाया गया, जिसमें समाज के सभी लोगों ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। सभी युवाओं का बहुत अच्छा सहयोग रहा।
खबर संभल से है, जहां मुस्लिम समाज के लोग ईद की नमाज पढ़ने ईदगाह पहुंचे। नमाज अदा करने के बाद ईदगाह इमाम ने शहर की शांति और भाईचारे के लिए दुआ की। लोगों में ईद को लेकर काफी उत्सुकता देखने को मिली। वहीं हर जगह पुलिस प्रशासन भी पूरी तरह अलर्ट दिखाई दिया।
हाफिज़ गौस मोहम्मद, खतीब इमाम जामा मस्जिद। ईद की जो नमाज बड़े सुकून के साथ अदा की गई, कोई किसी तरह का कोई विवाद नहीं। अल्लाह का शुक्र है कि अल्लाह तबारक व तआला ने तीस रोज़े पूरे कराए और ईद की नमाज भी बिल्कुल सुकून और शांति के साथ अदा की गई।
ईद का त्योहार हमारे देश में मुख्य त्योहारों में से एक है। समाज के पाक महीने में से एक माना जाता है। रमजान के पाक महीने के आखिरी दिन जब चांद का दीदार होता है तो उसके अगले दिन ईद मनाई जाती है। इसे मीठी ईद के नाम से भी जाना जाता है। वहीं ईद को रमजान महीने के अंत का प्रतीक भी माना जाता है। विशेष समुदाय के लोग इस दिन गरीबों को दान देते हैं। आज ईद के त्योहार को प्रदेश के सभी इलाकों में शांतिपूर्ण तरीके से मनाया जा रहा है। की ये तस्वीर सामने आ रही है जहां कड़ी सुरक्षा के बीच नमाज अदा की गई है। आपको बता दें कि इस बार सिर्फ परिसर में जो मस्जिद रही या फिर ईदगाह रहे वहीं पे नमाज अदा की गई। सड़कों पर नमाज अदा करने की मनाही थी, जिसके बाद सिर्फ इबादतगाहों में ही ईद की नमाज अदा की गई। तस्वीरों में आप देख सकते हैं आगरा, अलीगढ़, फिरोजाबाद, औरैया, अयोध्या, रायबरेली सभी जगह की तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, जहां रमजान के पाक महीने के खत्म होने के बाद जब चांद का दीदार होता है तो उसके अगले दिन ईद मनाई जाती है और इस बार पूरे तीस रोजे रखे गए। उसके बाद बीती शाम चांद देखने को मिला और आज ईद का त्योहार बड़े ही शांतिपूर्ण तरीके से मनाया जा रहा है, जहां सुरक्षा व्यवस्था के खासा इंतजाम किए गए हैं। आज ईद के साथ साथ परशुराम जयंती और अक्षय तृतीया का त्योहार भी मनाया जा रहा है। कड़ी सुरक्षा के बीच आज भाईचारे के साथ सभी त्योहार मनाए जा रहे हैं। प्राइम उत्तर प्रदेश में फिलहाल इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime TV.
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।